नमस्कार। आज हम काव्य दोषों का अध्ययन करेंगे। काव्य दोष। वाक्यम रसात्मक काव्यम। उक्ति के अनुसार रसयुक्त वाक्य ही काव्य है। अतः काव्य की आत्मा रस को स्वीकार किया जाता है। जिस कविता को पढ़कर या सुनकर पाठक या श्रोता के मन में रसानुभूति न हो, वह रचना काव्य श्रेणी में नहीं आ सकती। रचना जितनी अधिक रसोद्रेक करने वाली होगी, उतनी ही उत्कृष्ट होगी। वास्तव में कवि का उद्देश्य अपनी रचना के माध्यम से अपने भावों को श्रोता या पाठक तक पहुंचाना होता है। अतः किसी रचना से यदि कोई व्यक्ति उन्हीं भावों में नहीं डूब जाता, उसी स्थिति में नहीं पहुँच जाता जिसमें कि स्वयं रचनाकार था, तो रचना की सफलता में संदेह होने लगता है। पाठक या श्रोता रचनाकार के मन से तादात्म्य स्थापित करके ही रसानुभूति कर सकता है। इस प्रकार लेखक और पाठक के मध्य कविता एक रस की तरंग प्रवाहित कर देती है। इस रस तरंग में यदि कोई गत्यवरोध होगा अथवा व्याघात होगा तो पाठक या श्रोता को एक अरुचिपूर्ण झटका लगेगा, जो उसके मन में रसोद्रेक की स्थिति में बाधक होगा। यह बाधा जिस किसी भी कारण से आती है, उसे काव्य दोष कहते हैं। महाकवि तुलसीदास ने कहा है कि विश्व गुण दोषमय है, अर्थात सृष्टि की रचना में गुण हैं तो दोष भी हैं, किंतु काव्य रचना में निर्दोषता पर बल दिया जाता है, अर्थात कवि को अपनी रचना में दोषों से बचना चाहिए, ऐसा आचार्यों ने परामर्श दिया है।
जिस प्रकार से संसार की किसी भी वस्तु का कोई दूषण उसके सौंदर्य तथा आकर्षण को कम करता है, उसी प्रकार काव्य दोष रचना के सौंदर्य और आकर्षण को कम करते हैं। काव्य दोष उन बातों को कहते हैं जो काव्य रस के आस्वादन में अर्थात काव्य का आनंद लेने में बाधा पहुंचाती हैं, जो काव्य के रस की हानि करती हैं। जैसे स्वादिष्ट भोजन में कोई कंकड़ आ जाता है तो भोजन का समस्त आनंद नष्ट हो जाता है। वैसे ही काव्य में कोई दोष आ जाता है तो काव्य के समस्त आनंद को नष्ट कर देता है। दोषों के प्रकार। दोषों के मुख्य तीन प्रकार हैं। शब्द दोष या पद दोष, वाक्य दोष, अर्थ दोष। शब्द दोष या पद दोष, वह दोष जो किसी शब्द में हो, शब्द को थोड़ा बदल देने से या पर्याय शब्द द्वारा बदल देने से शब्द दोष दूर हो जाता है। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। जैसे क्षण भर रहा उजाला में। इस उदाहरण में उजाला में शब्द दोष है। अगर हम इस शब्द को बदल देते हैं तो शब्द दोष दूर हो जाता है। क्षण भर रहा उजाला में, अगर हम उजाला की जगह उजाले कर देते हैं तो यह दोष दूर हो जाता है। क्षण भर रहा उजाले में शब्द दोष शब्द में निहित होता है और शब्द को दोषी जो शब्द है उसको बदल देने से वह दोष दूर हो जाता है।
दूसरा उदाहरण, खिले फूल सब गिरा दिया है। यहाँ फूल बहुवचन है और गिरा दिया है एक वचन, अतः यहाँ भी व्याकरण विरुद्ध शब्द दोष है। गिरा दिया है के स्थान पर अगर गिरा दिए हैं कर दिया जाए तो यह दोष दूर हो जाएगा। इस प्रकार शब्द दोष जो हैं वो शब्द को बदल देने से दूर हो जाते हैं। वाक्य दोष। जो दोष वाक्य के अनेक शब्दों में या वाक्य की रचना में हो, वह वाक्य दोष होता है। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं, जैसे अमानुषी भूमि अबानरी करूँ। इस वाक्य में वक्ता का अभिप्राय है कि भूमि को मनुष्यों से हीन और वानरों से हीन कर दूँगा। पर वाक्य की शब्द योजना, इसकी वाक्य रचना ऐसी है कि इसको पढ़ने से यह अर्थ समझ में आता है कि मनुष्यहीन भूमि को वानरों से हीन कर दूँगा। अमानुषी यानी कि मनुष्यों से हीन, मनुष्यों से हीन भूमि को अबानरी करूँ, वानरों से हीन कर दूँगा। होना यह चाहिए था कि भूमि अबानरी अमानुषी करो, यानी अगर भूमि को पहले कर दिया जाए, शब्दों के क्रम को अगर सही कर दिया जाए तो यह दोष दूर हो जाता है। इसमें शब्दों का क्रम सही नहीं होने से वाक्य की रचना जो है वो सही नहीं हुई, इसलिए इसमें वाक्य दोष है। अर्थ दोष। जो दोष अर्थ से संबंध रखता है वह अर्थ दोष होता है। अर्थ दोष शब्द या शब्दों को पर्याय शब्द से बदल देने पर भी बना रहता है।
पहले जो हमने दो प्रकार के दोष किए, शब्द दोष और वाक्य दोष, उनमें शब्द बदल देने से, वाक्य में शब्दों के क्रम को सही कर देने से दोष दूर हो सकता है। परंतु जो दोष अर्थ में निहित होता है, वह शब्दों को बदलने से भी ज्यों का त्यों बना रहता है। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। जैसे, दृश्य बड़ा था चारु, मंजू, सुंदर, मनमोहन। यहाँ मंजू, सुंदर और मनमोहन शब्दों का वही अर्थ है जो चारु का है। अतः यहाँ अर्थ की पुनरुक्ति हुई है और पुनरुक्त नामक अर्थ दोष है। अगर हम इन शब्दों के पर्याय भी रख दें तो भी यह दोष बना रहेगा। दृश्य बड़ा था चारु, चारु का अर्थ भी इसमें सुंदर है, मंजू का अर्थ भी सुंदर है, मनमोहन का अर्थ भी वही है। तो बार बार एक ही शब्द की पुनरुक्ति हो रही है। अनावश्यक शब्दों का अना यहाँ पे प्रयोग हुआ है। अगर हम चारु शब्द का पर्याय रखें, मंजू शब्द की जगह दूसरा शब्द इसका पर्यायवाची शब्द रखें, सुंदर की जगह इसका पर्यायवाची शब्द रखें और मनमोहन शब्द की जगह भी हम अगर इसका पर्यायवाची शब्द रख दें, तब भी यह दोष ज्यों का त्यों रहेगा, क्योंकि यह जो दोष है वो अर्थ में निहित है, क्योंकि इसमें अर्थ की पुनरुक्ति हुई है। चारों शब्दों का एक ही अर्थ है, इसलिए यह दोष शब्दों को बदल देने से भी, शब्दों के पर्याय रख देने से भी ज्यों का त्यों बना रहेगा। हमने दोषों के तीन प्रकारों के बारे में जाना। ये थे शब्द दोष, वाक्य दोष और अर्थ दोष। अगर काव्य में शब्द दोष है तो शब्द बदल देने से वो दोष दूर हो सकता है। वाक्य दोष भी शब्दों के क्रम को सही कर देने से दूर हो जाता है, परंतु अर्थ दोष अर्थ में निहित होने के कारण ज्यों का त्यों बना रहता है। इसलिए काव्य में दोषों के आ जाने से रसानुभूति में बाधा उत्पन्न होती है। काव्य में काव्य दोष रसानुभूति में एक बाधा पहुंचाते हैं और पाठक या श्रोता उस रस के आनंद की अनुभूति नहीं कर सकता जिस उद्देश्य से उस काव्य की रचना की गई है। अतः काव्य में दोषों से बचना चाहिए।